Hello दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डाउनलोड करने के संदर्भ में वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि काफ़ी बच्चों को जो है पता नहीं चल पा रहा है कि प्रोविजनल जो लिस्ट है वो कैसे डाउनलोड करें। तरह तरह के कॉलेज हैं, जितने भी कॉलेज हैं उन सभी लोगों ने जो है प्रोविजनल लिस्ट जो है अपने साइट पर डाल दिया है। तो आज हम इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि सोनपुर डाइट जो है इसका आप प्रोविजनल लिस्ट जो है कैसे डाउनलोड करेंगे, चाहे वो साइंस का हो या आर्ट का हो या कॉमर्स का हो, क्योंकि सत्र 2021 से 23 वाले का जो एडमिशन होने वाला है उसका जो है 22 सितंबर को जो है मतलब कल प्रोविजनल लिस्ट जो है डाल दिया गया है। अगर उसमें किसी प्रकार की त्रुटि होती है, किसी प्रकार की गलती होती है तो आपको जो है सात दिन का समय दिया जाएगा। वह सात दिन में जो है आप अपना सुधार करके फिर से अप्लाई कर देंगे। उसके बाद जो है आपको अक्टूबर में जो है आपका मेरिट लिस्ट जो है आएगा और अक्टूबर में ही जो है आपका एडमिशन होगा। तो आपको जो है सोनपुर डाइट का कैसे प्रोविजनल लिस्ट डाउनलोड करना है उसके रिगार्डिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, गूगल खोलेंगे या क्रोम खोलेंगे, उस पर जाकर सर्च करेंगे सोनपुर डाइट। आप लिखेंगे सोनपुर डाइट, तो आपको सोनपुर डाइट सर्च करने के बाद देखेंगे कि आपका गूगल पर ऐसा खुलेगा। तो आप थोड़ा नीचे आएंगे, तो नीचे आने के बाद देखेंगे कि आपको यहाँ पर डाइट सोनपुर का जो है साइट दिखेगा। यह साइट आपको दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करेंगे जैसे, तो उसके बाद जो है district institute of education and training Sonpur Saran, मतलब ये जो ए, सोनपुर डाइट का जो है मेन साइट जो है होम पेज उसका खुल जाएगा। उसके बाद जो है आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, तो जैसे आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ देखेंगे आपको नोटिफिकेशन में दिख रहा होगा। यहाँ पर ये नोटिफिकेशन बॉक्स को आप देखेंगे तो आपको नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे, थोड़ा सा देख रहे हैं आपको यहाँ लिखा हुआ नजर आएगा प्रोविजनल मेरिट लिस्ट साइंस 2021 से 23, प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आर्ट 2021 से 23 और आपको प्रोविजनल लिस्ट उर्दू सेशन 21 से 23, मतलब तीनों का आ गया है। साइंस का भी आया है, आपका आर्ट कॉमर्स का आया हुआ है और आपका उर्दू का आया हुआ है। तो आपको जिसका डाउनलोड करना है उसको जो है ऊपर आप जो है क्लिक करेंगे। जैसे मुझे साइंस का डाउनलोड करना है तो आप क्या करेंगे, साइंस वाले पर जो है आपको क्लिक कर देना है ऑटोमेटिक। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर आएगा कि आपको डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड पर आप क्लिक करेंगे, आपका जो है डाउनलोड हो जाएगा और पीडीएफ फॉर्म में जो है आप खोल सकते हैं और देख सकते हैं। जैसे कि ये देख रहे हैं कि आपका यह मेरिट लिस्ट जो है डाउनलोड हो गया है, प्रोविजनल है, अब ये फाइनल फाइनल जो है मेरिट लिस्ट नहीं है। और आपको जो है रिमार्क में दिख जाएगा कि आपका क्या क्या गलती है। अगर किसी बच्चे का गलती होता है तो उसका दिख जाएगा। जैसे यहाँ देख रहे हैं किसी बच्चे का गलती है या लिखा हुआ है पेमेंट आईडी नॉट मैच, मतलब जो पेमेंट आईडी मैच किया गया वो नहीं किया गया है। तो अगर किसी प्रकार की गलती होती है तो आपको सात दिन का समय दिया जाएगा, वह सात दिन में जो है आप सुधार सकते हैं। उसके बाद जो है आपका अक्टूबर में जो है फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाएगा। तो बस ऐसे ही करके अपना चाहेंगे तो आर्ट, साइंस या उर्दू का जो है डाउनलोड कर सकते हैं और अपना इसमें नाम सर्च कर सकते हैं कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। किसी प्रकार की त्रुटि हो तो आप कॉलेज से कांटेक्ट कर सुधार सुधार करा सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.